Dear viewers, welcome to Punam ki pyaari duniya, यानी कि कुछ अच्छा, कुछ सस्ता और कुछ हेल्दी सा, कुछ यूनिक सा। जी हाँ, हम बात करेंगे आज केले के फूल के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट रिच है और फाइबर रिच है। फाइबर का तो बहुत ही ज़्यादा सोर्स है। तो आप सोचिए, अगर आप नहीं खा रहे हैं तो क्या-क्या चीज़ें मिस कर रहे हैं। तो बहुत जगह ये चलन में नहीं है, नहीं खाया जाता है, लेकिन आपको खाना शुरू कर देना चाहिए। और कभी भी दिखे मार्केट में या घर के केले में लगा हो तो ज़रूर इसको लेके आएँ। बट इसको बनाने से पहले कुछ सावधानियाँ रखनी रहती हैं। मैंने भी कुछ गलतियाँ करी थी तो मेरी सब्ज़ी जो है थोड़ी ख़राब हो गई थी। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो क्या-क्या सावधानियाँ रखनी रहती हैं। तो सबसे पहले तो केले को धो लें, नहीं भी धोएंगे तो चलेगा, और इसके ऊपर के शेल को निकालेंगे तो ये कभी-कभी ये ऊपर का इस तरह से काला-काला दिखता है, कभी ज़्यादा ही काला रहता है, तो एक आध को इस तरह से निकाल दें आप। ये उतना ख़राब नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी मैं इसको हटा दे रही हूँ, इसको नहीं यूज में ला रही हूँ। ये देखिए, थोड़े से और पत्तियाँ हटा रही हूँ तो देख रहे हैं ये इस तरह से ताज़ा ताज़ा दिखेगा। तो अब हम इसको यूज में ले सकते हैं। तो इस तरह से इसको यहाँ पे ऐसे कलेक्ट करते जाते हैं और इस प्रोसेस को रिपीट करते हैं। ये हमको तब तक करना है जब तक कि इसका ये जो पेटल्स होता है ये आसानी से रिमूव हो जाता है, तो तब तक हमको इसको निकालना है। निकालते निकालते एक समय ऐसा आएगा कि आप इसको कितना भी नोचेंगे ये इसमें से बिल्कुल पेटल्स जो है आसानी से अलग नहीं होंगे। जब तक निकलेगा तब तक आपको निकालना है। ये देखिए, ये आसानी से रिमूव नहीं हो रहा है। तो अब हमको इसको ऐसे ही छोड़ देना, यहाँ से कट करके अलग कर लें और इस पार्ट को हमको ऐसे ही यूज करना है। हमको इन फूलों की सफाई करनी रहती है। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो एक ये माचिस के तिल्ली के जैसा दिखेगा। ये कभी-कभी काला नहीं दिखता है, सेम कलर का दिखता है, लेकिन आपको देखिए कितना भी तोड़ेंगे इतना हार्ड होता है कि टूटता नहीं है। तो हमको इसको रिमूव करना रहता है। एक देखिए, ये बिल्कुल ऐसे प्लास्टिक के जैसा, झिल्ली के जैसा एक पेटल दिखेगा और इसको भी हमको रिमूव करना रहता है। ये बिल्कुल गलता नहीं है। देखिए मैं कितना भी इसको नाखून से दबा रही हूँ, ये बिल्कुल टूट नहीं रहा है। ये क्लीन करने के बाद इसको हमको यूज करना रहता है। ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। ये देखिए तोड़ने से ये कैसे आसानी से टूट जा रहा है। एक और मैं करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, जैसे आप इसको खोलेंगे तो ये देखिए इस तरह से ये काला काला हार्ड वाला चीज़ दिखेगा, बिल्कुल माचिस के तिल्ली के जैसा। इसको इस तरह से रिमूव कर देना है और ये एक बिल्कुल अलग से प्लास्टिक के जैसा, झिल्ली के जैसा दिखेगा, तो इसको हमको रिमूव कर देना। और अब ये रेडी हो गया है। इसको बारीक बारीक कट करके पानी में डाल लें और फिर जिस तरह से मन चाहे शेप में इसको छोटा छोटा कट कर लें। इसको भी बिल्कुल साग की तरह से जैसा शेप में चाहे कट कर लें। तो वीडियो आज का ये था कि केले की सब्ज़ी बनाते समय आपको किस तरह से इसको क्लीन करना रहता है और किस तरह से साफ़ करके बनाना।
तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। आप एक बार गूगल यूट्यूब करके देख लें, आपके इस, आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में पता चलेगा तो फिर आप कहीं भी केला देखेंगे, ज़रूर बना के खाएंगे। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा and please subscribe my channel. Thank you for watching.